जब तक जिंदा हूं तब तक आरक्षण और संविधान पर आंच आने नहीं दूंगा। विधानसभा चुनाव को लेकर Chirag Paswan ने भरी हुंकार। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ sakshi jha. Bihar में चार सीटों पर उपचुनाव होना है, तो वहीं दूसरी तरफ झारखंड में विधानसभा के चुनाव को लेकर Chirag Paswan ने चतरा विधानसभा से अपने उम्मीदवारों के लिए प्रचार प्रसार करने पहुंचे, जहां पर उन्होंने जमकर हुंकार भरी। साथ ही उन्होंने ये भी कह दिया कि जब तक जिंदा हूं तब तक आरक्षण और संविधान पर आंच आने नहीं दूंगा। दरअसल आपको बता दें कि चतरा विधानसभा से लोजपा प्रत्याशी जनार्दन पासवान के नामांकन सभा में केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने कहा कि मैं अपने पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान के संघर्षों की कसम खाकर कहता हूं कि जब तक Chirag Paswan जिंदा है तब तक आरक्षण और संविधान पर कोई आंच नहीं आएगी। Chirag Paswan ने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि जेएमएम और कांग्रेस की सरकार ने झारखंड को खतरे में डाल दिया है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार राज्य के गरीबों का पैसा लूटकर अपने घरों में भरने का काम कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan ने कहा कि जेएमएम कांग्रेस ने राज्य में महिलाओं को असुरक्षित कर दिया है। वहीं युवाओं को पांच लाख नौकरी देने के नाम पर पांच सालों तक ठगा। इसलिए झारखंड को भ्रष्टाचार और लूट की सरकार से मुक्त करने के लिए भाजपा की सरकार बनानी जरूरी है। Chirag Paswan ने आगे कहा कि भाजपा सरकार में राम मंदिर बना। जब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी उन्होंने राम मंदिर के बारे में सोचा तक नहीं। पांच सौ सालों से रामलला धूप, धूल, गर्मी, बरसात सहते रहे। कांग्रेस की सरकार के दौरान भगवान राम को टेंट में रहना पड़ा और उनकी कोई सुध लेने वाला नहीं था। लेकिन देश में भाजपा की सरकार बनते ही भगवान राम भक्तों को भव्य राम मंदिर देखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, जिसका लोकार्पण और राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की। इससे पहले चतरा में लोजपा आर प्रत्याशी जनार्दन पासवान ने नामांकन दाखिल किया। चतरा विधानसभा सीट को बीजेपी ने एनडीए में शामिल लोजपा आर के लिए छोड़ने का फैसला लिया। उन्नीस सौ अस्सी के बाद यह फैसला मौका है, जबकि चतरा में बीजेपी उम्मीदवार नहीं होगा। इस सीट पर बीजेपी प्रत्याशी की कई बार जीत हो चुकी है, लेकिन दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में आरजेडी के सत्यानंद भोक्ता को जीत मिली थी और इस बार आरजेडी की ओर से सत्यानंद भोक्ता की बहू रश्मि प्रकाश चुनावी मैदान में है। तो देखिए, केंद्रीय मंत्री Chirag Paswan ने चतरा में कहा कि जेएमएम कांग्रेस सरकार ने झारखंड को खतरे में डाला है और राज्य के गरीबों का पैसा लूट रहे हैं। उन्होंने भाजपा को समर्थन देने की अपील की और राम मंदिर निर्माण के लिए भाजपा के योगदान की तारीफ की। तो देखिए, बीते दिनों Chirag Paswan चतरा विधानसभा क्षेत्र पहुंचे, जहां पर लोजपा आर के प्रत्याशी जनार्दन पासवान के लिए मंच से उन्होंने लोगों से वोट देने की अपील की। साथ ही उन्होंने बीजेपी सरकार में क्या कुछ लोगों के लिए काम हुआ है इसके बारे में भी बताते हुए नजर आ रहे हैं और जमकर हुंकार भरते हुए भी नजर आ रहे थे। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहे News4Nation.